नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज यहाँ पे मैं डिस्कस करने वाला हूँ एक ऐसे कंपनी के बारे में जो रियलिस्टिक बिजनेस के ऊपर काम करते हैं, तो एक रियलिस्टिक इंडस्ट्रीज से बिलोंग करते हैं। तो कंपनी बहुत छोटा है और कंपनी, अ, इस छोटा कंपनी होने के नाते भी कंपनी देखा जाए तो सबसे ज़्यादा हिस्सेदारी आपको इस कंपनी का सबसे ज़्यादा हिस्सेदारी आपको रिटेल पब्लिक के हाथ में ही दिखेगा। अगर आप ध्यान से इस कंपनी के बारे में जो मैं डेटा दिखाऊंगा अगर देखेंगे तो आपको कुछ पता चलेगा कि पहले से आपको क्या साइन दे रहा है, पहले से आपको क्या इन्फॉर्मेशन दे रहा है इस कंपनी के लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए। तो मैं वीडियो को पूरा देखने के लिए जरूर कहूँगा क्योंकि कंपनी करीबन सेवेंटी परसेंट, सेवेंटी परसेंट से भी ज़्यादा गिरावट हो चुके हैं लाइफ टाइम पीरियड के लिए। मतलब कंपनी जब से स्टार्ट हुआ था तब से लेकर आज तक देखा जाए तो कंपनी सेवेंटी परसेंट क्रैश हो चुके हैं। तो इस तरीके से क्रैश होने के पीछे कारण कौन सा है, लॉजिक कौन सा है और किस लिए कंपनी के ऊपर और भी प्रेशर बढ़ने वाला है, तो सारा इन्फॉर्मेशन यहाँ पे डिस्कस करने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक देखना और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लेना। तो चलो देख लेते हैं आज के इस डिटेल्स के बारे में। तो कंपनी का नाम क्या है? कंपनी का नाम है Indiabulls Real Estate limited. जो Indiabulls Real Estate limited जो है, इस कंपनी का ध्यान से आप डेटा देखेंगे तो एक मंथ में शायद आपको पाँच परसेंट तक रिटर्न मिले, सिक्स मंथ में शायद आपको चौदह पर तेरह परसेंट तक रिटर्न मिले, चलो खास है कोई बात नहीं। और एक साल में हालत देखिए फिफ्टी थ्री परसेंट क्रैश, एक साल में ही पूरा पासा पलट गया। मतलब फिफ्टी थ्री परसेंट का फिफ्टी फोर परसेंट तक यहाँ पे गिरावट देखने को मिला और पाँच सालों में सिक्सटी परसेंट से भी ज़्यादा, सिक्सटी वन परसेंट से भी ज़्यादा यहाँ पे गिरावट देखने को मिला। और मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखेंगे तो सेवेंटी परसेंट तो मैं बोला था, अभी सेवेंटी फाइव परसेंट दिखा रहा है। तो सोचिए कितना बड़ा क्रैश यहाँ पे देखने को मिला है। तो इस तरीके से गिरावट के पीछे कारण कौन सा है उसको पहले ढूंढना है। तो देखिए आप कोई भी पेनी स्टॉक चूज कर सकते हैं, वो शॉर्ट टर्म के लिए चलो ठीक है, मैं आज निवेश किया, एक साल के लिए निवेश करता हूँ, छः मंथ के लिए करूँगा, तीन, तीन मंथ के लिए करूँगा कि एक हफ्ते के लिए करूँगा, वो short term trading, swing trading और मतलब इस तरीके से इंट्राडे ट्रेडिंग, वो चीज़ हो गया। एज ए इन्वेस्टर आपको बहुत सारे लोग, मैं जानता हूँ बहुत सारे लोग इस कंपनी के ऊपर बहुत बड़ा ह्यूज अमाउंट निवेश करके रखा। मुझे कमेंट भी आया था फर्स्ट टाइम इस कंपनी के ऊपर जब मैं वीडियो बना के दिया था तब भी मुझे कमेंट आया था, और फिर से कुछ दिनों से ही बहुत सारे कमेंट्स आ रहा है, सर इस कंपनी के ऊपर क्या अभी माल उठाना स्टार्ट कर दूं क्योंकि कंपनी अभी, अ, इतना तो गिर चुके हैं, क्या और भी गिर सकते हैं। तो चलो मैं सारा इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले जो इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करूंगा, जो सबसे बड़ा वीकनेस इस कंपनी के बारे में मुझे लगा वो है इसका इन्वेस्टर। अगर ध्यान से देखेंगे तो प्रोमोटर के पास कितना होल्डिंग था, twenty three point three eight percent का होल्डिंग था। तो वो मतलब नौ, दी, अ, नाइनटीन में था, ट्वेंटी में कोविड के सिचुएशन में भी उसका अच्छा खासा होल्डिंग था और मार्च 2021 मतलब कोविड के सेकेंड वेव शुरू होने से पहले ही कंपनी के ऊपर माल बेचना स्टार्ट कर दिया। और माल बेचते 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 दिसंबर क्वार्टर में देखा जाए तो कंपनी के हाथ में एकदम पूरा का पूरा माल साफ हो गया। तो फिर भी छोटा मोटा स्टेक था, छोटा मोटा। तो उसके बाद देखिए जून 2022 एंड सितंबर 2022 में देखने को मिला जीरो इन्वेस्टमेंट है। इसका मतलब प्रोमोटर पूरा का पूरा माल बेच के भाग गया। तो एक मैं आपको क्वेश्चन कर रहा हूँ, इस क्वेश्चन का आंसर मुझे जरूर देना। क्या मान के चलिए आपका एक बिजनेस है, मतलब सॉरी आपका एक फ्रेंड का बिजनेस है, उस फ्रेंड का बिजनेस में आप देख रहे हैं आपका अच्छा लगा, आपने भी निवेश किया। आप देख रहे हैं आपका फ्रेंड खुद उस बिजनेस को बेचना चाहते हैं, क्या फिर भी आप उस कंपनी के ऊपर निवेश करना चाहेंगे? ऐसे बिल्कुल भी नहीं ना। तो आपको ये देखना है आपका फोन फ्रेंड जो बिजनेस को बेच रहा है क्या वो खुद के पैसे के लिए बेच रहा है, क्या कंपनी में कुछ खराबी चल रहा है, कंपनी चला नहीं पा रहा है, कंपनी का लॉसेस हो रहा है तो इसलिए बेच रहा है, वो चीज़ आपको देखना है। अगर कंपनी का प्रोमोटर खुद माल बेचकर भाग रहा है, शायद उसको पैसे की ज़रूरत है, शायद वो नया बिजनेस स्टार्ट करना चाहता है, इस इंडस्ट्रीज में रहना नहीं चाहता, तो वो निकल रहा है तो ठीक है, चलो कोई बात नहीं। अगर कंपनी में ही दम नहीं है, कंपनी ही लॉसेज में जा रहा है, तो प्रोमोटर निकल जा रहा है, तो सोचना उस कंपनी के ऊपर आपको भी पहले से ही एग्जिट हो जाना चाहिए। देखिए मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा, आप मेरे बात सुनकर कल जाके एग्जिट मत हो जाना। मैं आप मैं मेरे ओपिनियन आपको बता रहा हूँ, आप मेरे ओपिनियन ले भी सकते हैं ना भी ले सकते हैं, क्योंकि आप मैं जानता हूँ आप बहुत स्मार्ट इन्वेस्टर हैं, उसके हिसाब से काम कर रहे हैं। तो आप जब ध्यान से देखेंगे तो प्रोमोटर के बाद तो एफ I S ने माल उठाया 22%, डी एस ने देखिए छोटा मोटा माल उठाया। तो बहुत सारे लोग ये भी कमेंट किया सर प्रोमोटर के एफ I S के पास तो बहुत अच्छा खासा होल्डिंग है, तो मैं क्यों नहीं रहूँ। देखिए एफ I S का काम यही होते हैं, आज वो मान के चलिए वो शॉर्ट टर्म के लिए निवेश किया है, जब उसको प्रॉफिट मिल जाएगा ना तो वो पूरा का पूरा माल बेच देंगे। और आज और सोचिए इतना बड़ा स्टेक अगर वो बेचना स्टार्ट कर दिया तो स्टॉक के ऊपर क्या होगा, लगातार लगातार गिरावट। आज जो आपको अस्सी रुपीज़ में देखने को मिल रहा है ना, कल जाके आठ रुपीज़ में भी आपको देखने को मिल सकता है। क्योंकि इसी के लिए मैं कहूँगा पब्लिक जिस कंपनी के ऊपर ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करके रखा है ना, अगर आप स्मार्ट इन्वेस्टर बनना चाहते हैं, एज ए स्मार्ट तरीके से आप कंपनी को फाइंड आउट करना चाहते हैं, तो इस डेटा को हमेशा देखिए। जब पब्लिक ज़्यादा रहते हैं, इंस्टीट्यूशन कम है, प्रोमोटर नहीं है, तो उस कंपनी के ऊपर एक बार डिटेल्स एनालिसिस करिए। तो डिटेल एनालिसिस क्या है, सबसे पहले देखिए कंपनी का प्रॉफिट एंड लॉस क्या है। तो प्रॉफिट एंड लॉस के बारे में बात करूँ तो पहले कंपनी अच्छा करते थे, आज कितना हो गया, टोटली लॉसेस में चला गया कंपनी। तो चलो मैं एक क्वार्टरली दिखा देता हूँ। तो कंपनी देखिए क्वार्टर में बीच बीच में क्वार्टर में लॉसेस किया, बीच में प्रॉफिट किया थोड़ा सा, फिर से लॉसेस किया। इसका परसेंटेज देखिए, लॉसेस का परसेंटेज ज़्यादा है, प्रॉफिट का परसेंटेज कम है। उसके बाद और एक चीज़ आप ध्यान से देखना, कंपनी का जो प्रॉफिट एंड लॉस है उसको तो मैं आपको दिखा चुका हूँ। क्या कंपनी का सेल्स में ग्रोथ हुआ? ऐसे बिल्कुल भी नहीं। सेल्स देखिए लगातार लगातार डाउन होता जा रहा है। अगर सेल्स ज़्यादा होता, एक्सपेंस कम होता, एक्सपेंस भी ज़्यादा होता, तो फिर भी मैं मान लेता चलो कि कंपनी का इनकम जितना हो रहा है एक्सपेंस में चला जा रहा है। तो यहाँ पे उल्टा हो रहा है, कंपनी का एक्सपेंस भी ज़्यादा है, कंपनी का इनकम मतलब सेल्स भी कम हो रहा है। साथ ही साथ आप देखेंगे कंपनी को इंटरेस्ट जो है उसको तो पे करना ही पड़ रहा है, क्योंकि कंपनी ने तो कर्जा लेके रखा तो उसका इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा, उसके साथ टैक्सेस भी है। ये सारे चीज़ जोड़कर कंपनी के हाथ में जो प्रॉफिट एंड लॉस आया वो एटलीस्ट देखा जाए तो लॉसेस में चला गया। तो कंपनीज के और एक चीज़ आपको हमेशा देखना है वो है कैश फ्लो। कैश फ्लो के बारे में बात करूँ तो कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी, इस चीज़ को बहुत सारे दोस्तों ने अ, मतलब ध्यान से समझ लिए है, उसको आपको बोलने का जरूरत नहीं है। फिर भी जितने सारे नया दोस्त आया है उसके लिए मैं जरूर कहूँगा कैश फ्लो बहुत इंटरेस्टिंग पॉइंट है, क्योंकि कोई भी कंपनी कितना भी माल बेच ले उसके हाथ में कितना टाइम टू टाइम पैसा आ रहा है वो देखना बाकी है। मान के चलिए आपका एक दुकान है और आपने पाँच हज़ार रुपीज़ का माल बेचा और आपने खाते में लिख दिया पाँच हज़ार का मुझे प्रॉफिट हुआ। एट, एट देखा जाए तो पाँच हज़ार का आपको कोई भी प्रॉफिट नहीं हुआ, क्योंकि जितने लोगों के आपने माल बेचा उस लोगों ने जब तक वो पैसा आपको वापस नहीं करेगा आपके हाथ में पाँच हज़ार रुपये नहीं आएगा। तो आप खाते में पाँच हज़ार दिखा सकते हैं। मान के चलिए जितने सारे लोगों ने आपको लोगों को आपने माल बेचा उनमें ने सारे माल पैसा देने के बाद भी आप, आप देख रहे हैं कि चार हज़ार रुपया ही आप मतलब उठा पाए, बाकी एक हज़ार रुपया उठा नहीं पाए। इसका मतलब आपने तो पहले खाते में पाँच हज़ार प्रॉफिट दिखा दिया, तो एक्चुअली क्या प्रॉफिट पाँच हज़ार है? बिल्कुल भी नहीं, आपका प्रॉफिट एक्चुअली चार हज़ार हुआ, एक हज़ार का आपका लॉसेस है। तो उसको बोला जाता है कैश फ्लो। तो कैश फ्लो आपको देखना है क्या पॉजिटिव में है क्या नेगेटिव में है, कि टाइम टू टाइम हाथ में पैसा आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो ऑब्वियसली पैसा नहीं आ रहा है तो आप कहेंगे सर रियलिस्टिक बिजनेस है, यहाँ पे इंडस्ट्रीज खड़ा करने के लिए टाइम लग रहा, लगता है। और फिर भी मैं कहूँगा अगर कंपनी रोटेशन वाइज काम नहीं कर पाते, अगर प्रॉफिटेबल बिजनेस में नहीं है, तो उस कंपनी के ऊपर तो आपको हमेशा आ, मतलब नेगेटिविटी दिखेगा। और कंपटीटर के हिसाब से देखा है तो कंपनी बहुत छोटा है, चार हज़ार चार सौ करोड़ का है, हाई हाई रिस्की कंपनी है। तो कंपनी का पैरामीटर्स अगर देखेंगे तो रिटर्न ऑफ इक्विटी लॉसेस में है, एनुअली इनकम लॉसेस में है, कैश फ्लो, चलो कैश फ्लो को मैं मान लेता हूँ कंपनी खुद का बिजनेस में पैसा लगा है, ईपीएस भी नेगेटिव में है, सेल्स ग्रोथ 60% नेगेटिव में है, प्रॉफिट ग्रोथ 177% नेगेटिव में है। तो इतने सारे चीज़ अगर नेगेटिव में होगा तो उस कंपनी में क्या खास मतलब आपको फ्यूचर में दिखेगा। तो फिर भी आप निवेश करना चाहते हैं तो एक बार जरूर रिसर्च करिए, क्योंकि इसका चार्ट पैटर्न मुझे जो दिखा, कंपनी जब स्टार्ट हुआ तब रियलिस्टिक का इंडस्ट्री बहुत ग्रोइंग मोड में था, तब अच्छा खासा ग्रोथ किया। उसके बाद 2008 के बाद मार्केट का सिनेरियो ख़राब हो गया, 8 के बाद रिसेशन आ गया था, मार्केट में बहुत ज़्यादा प्रेशर आ गया था, तो हर इंडस्ट्रीज गिर रहे थे। तो ये भी बहुत बड़ा क्रैश देखने को मिला, क्योंकि कंपनी हाई के थे करीबन साढ़े आठ सौ के आसपास, और कंपनी उसके बाद गिरावट में कंपनी कितना सेवेंटी रुपीज़ के आसपास यहाँ पे देखने को मिला था। तो कंपनी एक ही रेंज बाउंड का भी काम कर रहा है, तो कंपनी लगातार लगातार डाउन साइड के ऊपर ही ट्रेड कर रहा है। तो मेरे हिसाब से और भी गिरावट का माहौल जरूर आपको देखने को मिल सकता है अगर लोअर साइड का रेंज तोड़ता है तो।
तो मेरे अ, खुद के ओपिनियन अगर जानना चाहते हैं, मैं आपको ये कोई एडवाइस नहीं दे रहा हूँ। मेरे खुद के ओपिनियन के हिसाब से मैं इस कंपनी के ऊपर पहले भी निवेश नहीं कर कर रखे थे, आज भी नहीं कर कर रखा हूँ। फ्यूचर में सोचूँगा अगर कंपनी फिर से खड़ा हो पाएँगे, फिर से कंपनी अच्छा खासा परफॉर्मेंस करेंगे तो। तो आप आपके हिसाब से रिसर्च करना, आपके हिसाब से निवेश करना। तो ये था टोटली एक वीडियोस जो एजुकेशन पर्पस में था, कोई बाय एंड सेल का रिकमेंडेशन नहीं था। आप एक बार रिसर्च करना, उसके बाद निवेश करना। मिलते हैं नया स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।